टाइमिंग के लिए को इश्यू है नहीं सारा किया है फोर्टी कोशिन को अगर आफ लाइन देंगे तो उसमें ओमार सीट भलना बार-बार आते वे डिश्टब करेंगे आपको नमस्कार स्वागत है आपका डेनाइट स्टड़ी डेनस में 2024 में सीवीटी की प्रवेस परिक्षा 15 से 23 मई के बीच में सीवीटी और OEMR बेस्ट आवजित होनी है आज हम वरांसी के एक संटर पे है आज सीवीटी एक्जाम का पहला दिन यानि के 15 मई और फर्स सिप्स्ट की जो परिक्षा है वो डोमेन में केमिस्टी की है यहां 10 से 11 की बीच में परिवेस परिक्षा या कहलें कि डोमेन में यह एक्जाम हुआ है और लगबग टाइम हो चुका है जब वो अभ्यारती जिनका एक्जाम था अपनी एक्जामेशन हाल से निकल के आने वाले हैं उन से ह लेंगे, फीडबेक लेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि पेपर का लेबल क्या था, क्या डिफिकल्टी लेबल था, उन्हें पेपर आसान लगा, मौडरिर लगा, टफ लगा, किस प्रकार के यहां पे इंतिजाम किये गये हैं, चुकि इस बार पहली बार ओफलाइन है, और उसके बाद भी एच्च्च यानि की बनारा सिंदू विश्वद्याले है, तो लगवक्त समय हो चुक क्या है, उन अव्यार्स्तियों से, जैसे हो एक्जाम से निकलेंगे, हम जानने का प्रयास करेंग, पेपर के लेबल के लिका, कौन कौन से डॉकॉमेंट से अंद करेंगे, हम जाननपूर से अच्छा गया लेकिन थोड़ा हाद आया था, इसमें इन और्गैनिक होता है और फिसगल होता है, इसमें सबसे ज्यादा इस किस लगाए पिसर अच्छा थीक था, इन और्गैनिक का थोड़ा था, तो आपने सारे कुशन अटेंट किया तो एक जए उसमें 50 कुछिन टोटल दिये थे, इसमें 40 करना था 40 करना है सारे कुछिन आपने अपने अटम्ट करना है, एक 44 कुछिन आपने अटम्ट किया है मतल्यार पेपर का पेटरन थूँए जरा सापको को बॉर्ड ला ला अच्छा टाइमिंग के लिए कोई इश्यू है क्या मतलब कम पढ़ जा रहा है अच्छा जब आप एक्जामिशन हाल में जा रहे हैं तो आप कौन पर से डॉकुमेंट सबसे चिक किया जा रहे हैं उसमें सर आधार कार्ड फोटो और अड्मिट का ठीक है बहुत बहुत अच्छा टाफ्ता कोई कहा रहा है इन और गैनिक टाफ्ता तो आपको पेपर ओवराल कैसा लगा पेपर ठीक अटेम्ट किया कुछ छोड़ दिया अपने अच्छा स्यूट की आपने अपने फॉट्य कोर्स के लिए आप्लाई किया आपने बी एसी बीच्छी में मतलब किस एक्जामेशन हॉल में एंटर करते समय है एडमिट कार और अधार कार और कोई डॉक्मेंट नहीं है और कोई डिफकल्टी लेवल है कोई दिक्कत आपको यहां पर कोई समाज सेकुटी अभी पहला दीन आज आज आप जानती एक्जाम का है बहुत सारे लोग एक्जाम देन सब्सक्राइब कोई किसी प्रस्म दिक्कत या ऐसा कि सर पेपर टफ आय था मॉडडरे आय था इसी आय था नहीं ऐसा कोई बार नहीं को दिक्कत नहीं है और पहली बार पेपर हो रहा है और मुझे जहां तक उमीद देख कि आप लोग का 12 के बाद पहला कोई कोई कोम्पलिटिव एक्जाम जो है पेपर तो कैसा लगा पेपर आप लोगो व दिखार आप लोगो अपया शबड़ लुग फया अशिज को दिक्कार नपर पार प्लूग देख दना ना एक भाल्न देख लिए दिख लिग्या है तो आप लगो बडी आंप लिए से अटिफ नो हुदम कॉम कैसा लगा लोग क्या शुरा अपटेग कि अपनी कि आपनी यहीं अपनी के तो मेंखना दिये जाना हुआ जिवे अण चुरा करना कर दोर हिंगे वर दीक यह एक्पर सर लॉफन कि वर लॉफने कि अपने न दो अजाननल दीत शुक्य ऑल पर क्या है गुलिफी नहीं दी तो थोज से आपकी पर पर यह भी तो इक्जाम में कोई दिक्कत मतलब बूर्स बेर तुट से तफ लगा या इसी अजिए तफ दन बोर्ड बूर्ड बड पर संट राइड वेल यहां कालिफा अच्छा तो इतने कुछ नहीं किया अपने आप अट दो कित यह पर लोगों कोई पुष्ट जोड़ा यह पर कलेवल साही तो तो एमर बेस्ट एक्जाम ता ओफ लाइन कोई दिक्कत आप लोगों और यहां पर जब आप लोगों एक्जाम लिग्वाल में तो कौन-कौन चेप बहुत अधार काड़ और फोटो लग़ा है अधार कार्ट फोटो और मेरे एद्मिंट कार्ट ये तीन डॉक्वमेंट और कोई डॉकुमेंट की ज़रूद नहीं अच्छा बहां पर क्या क्या प्रोसेस हो रहा है जब आप लोग अंदर जा रहा है तो कोई प्रोसेस अगर आप बताएं चुकि अभी आगे बहुत सारा भ सबताव किशे करना है करना का था कि पाइक सब्सक्राइब किसे पधाले कोई समस्य तरफों क्या लगता है कि फचास समर्स करता है है 75 श्याषिय पर अज़ पेपर था दोमेन और पुछ अब्यारती बता रहें किसी को इन और गैनिका पेपर का थोगा लगा तो कैसा अपो लगा मेरे को सही लगा कि 12 के पेप बेस पेथा सब सही तो कहां से आप आप आपका अपका अच्छा तो आप रेनु जी और कविता कविता नाम आपका पविताजी आपने सीवीटी में किस विशुद्याले के किस कोर्स के लिए अपलाई किया है अपका पहला पेपर था फिर जो है भाव का होगा अमरीका जी जनरल टेस्ट जनरल टेस्ट है शाम को पांस चाह के बीच में बताब पेपर और आपको सही लगा तो पचास में से स तो कैसा पर गए अपका पेपर थीख था बस तोड़ा इनाउरियिक में थोड़ा कुड़ा यगु अच्छा जो है पचास पसंते चाइस पंट करने थे तो आपने चारिस क्या स्पोरा किया रिचोड़्यों टीन कोश्चिन चोड़े हैं तो ओवराल अगर आप जाना चाहें आपसे तो पेपर का पैटन कैसे लगा पैटन ठीकत नहीं हुआ है जो कि 12 से थोगा सा डिफरेंट तो रहा लगाई होगा अप लोगो और मेरे खियाद से पहली बार आपका 12 के बाद कोई कॉम्टेटिव एक सब्सक्राइब करना था तो आपने 40 के 40 पूरा किया या कुछ चुट गया तो मतलब कुछ कुछ न आपने छोड़ दिया है आपने किस कोर्स के लिए कि शुजदाले के लिए अप्लाई किया है मैं अलहाबाद बेगो एक बार आपने प्लाई किया है तो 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 की फिजिकल का स्प्षण था इसमन पर और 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 तो तीरों में से किसी का लेबल डिफकर लगा हो या तफ या फिर कहले है अप्लेट या एज़ा दाओ टो पीजिकल का सट्शन था इसमें इनारग मौर्ट मदलब जो पढ़े थे वह तो ठीक ता मतलब जैसे कुछ कुछ टॉपिक्स नहीं पढ़ा था मैंने तो थोड़ा टाफ लागा मुझे तो लगा अच्छा बाकि में एक सी जाना चाहूंगा चुकि आज पहला पहले दिन का एक्जाम है और बहुत सारा भ्यारती अभी में क्या है धुलो कहुंट पर अर्च पाने को नुँट आख रहर है और मैं नहीं नहीं चुर्सतिंट टाफ़ पहले हूंग फाहरा था सव्या ग्रंव जांदा का मैंने तो अब और अधार काट के थ् रूट कौतने लग टाचर नहीं करна के थे बाकि पॉर चνुट को यह और आप मैं बता है अधार काड़, एडमिट काड़ और एक पासपोर्ट साइज फोटो, इतना कुछ लगा रहा है तो ओवराल आपका इक्जाम अच्छा गया, चले बहुत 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 शुक्रिया आपका रीविजनिक लिए अच्छा ही गया था बट हम लोग एक साल रॉप किये थे इसलिए तयारी अम लोग का उतना अच्छा नहीं था फिर भी सही था दिये अच्छा ही गया है कि सुछ देले के लिए आप लोग अन अप्लाई किया है अच्छा है और आपने तीन जगां अप्लाई कि आपने सारा अप्लाई कर दिया हां तो टार्गे हमारा इसलिए कि बीसी पर एक दो इनुश्टी तो होगा प्राइटी पे हां तो क्योंकि बीच्च में आपका बीसी नहीं है बीटे कंप्यूटर साइंस इंजिनिरिंग नह अगर आपका तो ड्रॉफ है तो अपने ओलाइन दिया होगा तो ऑनलाइन से ऑफलाइन बेहतर लगा या ओनलाइन सही देखे ऐसे तो अपने जगा दोनों सही है अगर ऑफलाइन देंगे तो उसमें ओमार सीट भलना बार आते वे डिश्टब करेंगे आपको ऑनलाइन एक बार जब अपने सिस्टम बैठ जाएंगे तो फी पेपर देने के बाद ही उठना पड़ता है तो आपको उसमें कुछ डिश्टरबस होता है तो आप यह कहना चाहते हैं कि आपको ऑनलाइन एक्जाम देना ज्यादा अच्छा लग रहा है आलाइन ज्यादा ब जाए नहीं दिक्कत तो कुछ नहीं वा जैसे आपने पहले का कि दोनों बेतर है लेकिन आपको ज्यादा ओनलाइन जो है अच्छा लगा आपको ऑफ्लाइन पेपर देना अच्छा लगा वेस्ट विकॉस्टर जब हम लोग लोग पेपर देने बैठते तो उस ताइम से लो तो अच्छा उस बार ऑनलाइन इस बार आउफ रहे हैं तो इस बार पेपर का पेपर का पेटर्न मॉड़ेट कैसा बहुत हलका था अहां बहुत हलका अगर पढ़े होंगे ना जो अगर इंटर इस बार जो पढ़ा होगा अच्छे से और गैनिक हमेस्टी सर जाता पूछा अच्छा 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 कि जिसे मेरा यह मानना है कि तीन स्ट्शन होता है और इन और गैनिक और फीजिकल आपनों होता है तो जैसे आप पता रहे हैं किसका बहुत जाए था और गैनिक जाए था तो चुकि 50 प्रश्ण में से क्यों 40 करने थे है ना तो यह तो और भी आप लोगों को छूट मिल गया कि चलो जो 40 कुशन आर उस अटेम्ट कर लो तो 40 कि 40 अपने अटेम्ट किया कुछ फोड़ा नहीं हम पुड़ा किया अच्छा ओम्र सीट फिल करें में कोई दिक्कात आप लोगों पैली बार नहीं सर बहुत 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 शुक्री आप लो